दोस्तों, अगर आपको भी आए दिन कटी फटी एड़ियों का सामना करना पड़ता है, ड्राई एल्बो का सामना करना पड़ता है, पैरों में कॉर्न हो जाते हैं और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है आए दिन, इवन वहाँ पे डार्क स्पॉट भी हो जाता है। इस video में मैं आपको एक ऐसे क्रीम के बारे में बताने वाली हूँ जो कि आपकी इन समस्याओं का हल है। अगर आप उस क्रीम को डेली बेसिस पे अपने अफेक्टेड जगह पे, एरिया पे लगाते हो तो आपको बहुत जल्दी असर देखने को मिलता है और ये ट्राइड एंड टेस्टेड है फ्रेंड्स, मैंने खुद इसे इस्तेमाल किया है। हेलो फ्रेंड्स, मैं मेधावी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल ZINDAGI EASY में। इस चैनल पे आपको ब्यूटी, हेल्थ और लाइफस्टाइल से रिलेटेड वीडियोस मिलते हैं। तो अगर आप इस video को पहली बार देख रहे हैं, मेरे चैनल पे नए हैं, तो ZINDAGI EASY को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। अगर आप बेल आइकन नहीं दबाएंगे तो आप मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ को नहीं देख पाएंगे। तो चलिए आज का video शुरू करते हैं। सर, जिस क्रीम की मैं बात कर रही हूँ वो है this one. ये क्रीम है सन फार्मास्यूटिकल्स की तरफ से ज़रीना। बेसिकली इस क्रीम के अंदर यूरिया मिला हुआ है जो कि एक बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट होता है आपके ड्राइनेस से लड़ने के लिए, आपके ड्राइनेस को दूर भगाने के लिए यूरिया बहुत अच्छा माना जाता है क्योंकि इसके अंदर भर भर के मॉइस्चराइजेशन होता है, भर भर के हाइड्रेशन होता है। इसके अंदर एक और इंग्रेडिएंट मिला है जो कि है ग्लाइकोलिक एसिड, जो कि हमारे फेस के लिए बहुत अच्छा होता है, जो कि डेड स्किन सेल्स को हटाने के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आपने ग्लाइकोलिक पील के बारे में सुना होगा जो कि आपके डेड सेल्स को निकालती है, जिसकी वजह से जो ब्लैकनेस है आपके फेस की या स्किन की वो हटती है। तो इस वजह से लोग इसका इस्तेमाल फेस पे भी करने की सोच लेते हैं, पर मैं आपको बता रही हूँ सतर्क रहिएगा, आप इसे फेस पे इस्तेमाल मत करिएगा। ये देख कर कि इसके अंदर ग्लाइकोलिक एसिड मिला है तो हम इसे फेस पे लगा सकते हैं, ठहर जाइए क्योंकि इसके अंदर साथ में यूरिया भी मिला हुआ है जो कि आपके चेहरे के लिए हार्मफुल हो सकता है, तो इसी वजह से इसे फेस पे ना लगाएं। इस पैकेट की जो प्राइस है वो है चार सौ उन्नीस रुपये और इसकी क्वांटिटी है फिफ्टी ग्राम। पर अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो आपको ये थोड़ा बहुत डिस्काउंटेड रेट में मिल जाता है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। इसका ऑल्टरनेटिव मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी शेयर कर रखा है, वो काफ़ी ज़्यादा सस्ती क्रीम है फ्रेंड्स, वो भी एक urea cream है, वो सौ के अंदर ही आपको अवेलेबल हो जाती है। बस उसमें एक इंग्रेडिएंट नहीं है, वो है ग्लाइकोलिक एसिड, उसमें नहीं मिला है। तो अगर आपको अपने डेड स्किन सेल्स को नहीं हटाना है, सिर्फ ड्राइनेस को दूर करना है, तो मैं आपको यही प्रेफर करूंगी कि आप cotaryl cream का इस्तेमाल करें। पर अगर आपको अपने डेड स्किन सेल्स को निकालना है, कहीं ना कहीं ब्लैक पैचेस को हटाना है, ड्राइनेस को रिमूव करना है प्रॉपर वे में, तो आप फिर xerina cream का इस्तेमाल करें। अगर आप वो video देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने आई बटन पे डाल दिया है। xerina cream की सबसे अच्छी बात है कि ये आपकी ड्राई स्किन को एक्सफोलिएट करता है बिकॉज ऑफ ग्लाइकोलिक एसिड। ये एक्सफोलिएट करने की क्षमता रखता है, मतलब कि आपकी डेड स्किन वहां से निकल जाती है। आप इस क्रीम का इस्तेमाल अपने एल्बो पे कर सकते हैं, अपने फीट में कर सकते हैं, जहां जहां पे आपको ड्राइनेस है वहां वहां आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे इस्तेमाल करने का जो तरीका है वो ये है कि आप सबसे पहले अफेक्टेड एरिया को वॉश कर लें आ, किसी भी अच्छे क्लींजर से, या फिर आप डिटॉल से वॉश कर सकते हैं। वॉश करने के बाद आप इस क्रीम का डायरेक्टली वहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हैं और कुछ देर मसाज दे सकते हैं। थोड़ा सा मसाज देंगे आप, क्योंकि urea cream है, यूरिया बेस्ड क्रीम है, तो बहुत थिक क्रीम होती है। तो जब मुलायम हो जाती है, सॉफ्ट हो जाती है स्किन, तो इसमें रिकमेंड किया गया है कि अगर आप फीट में से इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप उसके बाद मोज़े पहन लें, शॉक्स पहन लें उसके बाद आप, और सो जाएं। मतलब रात में सोने से पहले लगाएं और उसके बाद आप आठ घंटे तक इसे लगा रहने दें एज इट इज़. उसके बाद अपने पैरों को धोएं, ये रिकमेंड किया गया है। तो आप पाएंगे कि कुछ ही दिनों के कंटिन्यूस इस्तेमाल से आपके जो क्रैक्ड फीट हैं, क्रैक्ड हील हैं, वो बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं, कॉर्न आपके ठीक हो जाते हैं इस तरीके से अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो। रही बात Elbows की, तो वहाँ पे तो ऐसा कुछ हम पैच पट्टी कुछ लगा नहीं सकते और वहाँ पे क्रैक्ड स्किन होती भी नहीं है। बेसिकली वहाँ की डेड स्किन होती है जो कि काली सी हो जाती है, ड्राई हो जाती है। थ्रू माय पर्सनल एक्सपीरियंस और लोगों का एक्सपीरियंस तो मैं आपको बता दूं कि क्रैक्ड फीट, क्रैक्ड हील के लिए अगर आप वो मोज़े पहनने वाला जो पूरा प्रोसीजर है वो कर लेते हैं तो वो उसके लिए तो मस्ट हैव है फ्रेंड्स। बिल्कुल बेझिझक इसको परचेज़ करिए, बेधड़क इसको आप ख़रीद लीजिए, क्योंकि इसको लगाने से आपके जो क्रैक्ड हील की समस्या है वो ठीक हो जाती है। जो ब्लैक एरिया है एल्बो का वो इससे बिल्कुल भी ठीक नहीं होता है। जो वहाँ की ड्राइनेस है वो भी मुझे तो हील होती नहीं नज़र आई इस क्रीम को लगाने के बाद, क्योंकि मैंने काफ़ी समय तक इसे लगाया है अपने Elbows पे, पर जो ड्राइनेस है वो कुछ समय के बाद वापस आ जाती है, तो इसीलिए मुझे उतना इफेक्टिव ये नहीं लगा Elbows के लिए। और रही बात दाग हटाता हो, मुझे ऐसा कुछ उतना असरदार ये दिखा नहीं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो पूछते हैं गर्दन के पीछे जो कालापन हो जाता है क्या उसके लिए xerina cream का इस्तेमाल किया जा सकता है? तो मैं आपको बता दूं कि आप इस्तेमाल करके देख सकते हैं, it's totally up to you कि आप इसे टेस्टिंग पर्पस पे देखना चाहते हैं, इसे अपने अदर बॉडी पार्ट्स पे लगाकर, क्योंकि इसके अंदर ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है कि आप नेक पे लगा सकते हो। तो ये कालापन हटाने के लिए नहीं है, ये ड्राइनेस हटाने के लिए है, ताकि वो जो और ज़्यादा काला होता रहता है वो ना हो, ड्राइनेस हट जाए, इसके लिए है, डेड स्किन हट जाए इसके लिए है। तो गर्दन के पीछे तो ऐसा ड्राइनेस, ऐसे ड्राइनेस की तो प्रॉब्लम नहीं होती है, हाँ कालेपन की समस्या ज़रूर होती है। तो मुझे नहीं लगता कि उसके लिए आपको इस क्रीम का इस्तेमाल करना चाहिए। अब बहुत से लोग हैं जो मुझसे मेरा नंबर मांगते हैं, तो मैं उन्हें ये बता दूं कि जब भी आपको मुझसे कुछ बातें करनी है या कुछ शेयर करना है आपको मुझसे या कुछ पूछना है, क्वेरी है आपकी, तो आप मुझे सबसे अच्छा रास्ता है मुझसे कांटेक्ट करने का वो है आप मुझे इंस्टाग्राम पे एट द रेट ZINDAGI EASY पे जाएं, फॉलो करें और मुझे डीएम करें। अगर आप फॉलो करके डीएम करते हैं तो मैं उस डीएम का ज़रूर रिप्लाई करूंगी। में से कुछ ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं मुझसे कुछ बातें शेयर करना जो कि इंस्टाग्राम नहीं यूज़ करते हैं, तो उनके लिए सबसे अच्छा रास्ता है मेल। आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। ईमेल आईडी मेरी स्क्रॉल स्क्रीन पे भी चल रही होगी और साथ में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेरी मेल आईडी मिल जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आज का ये video आपको यूज़फुल लगा हो, अच्छा लगा हो, तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करें। शेयर इज़ केयर है फ्रेंड्स, तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उन्हें भी मदद मिले। जैसे मैं आप तक इस video को पहुंचा रही हूं, आपकी मदद कर रही हूं, वैसे आप भी इस video को दूसरों तक पहुंचाकर उनकी मदद करिए दोस्तों, क्योंकि आपको सिर्फ शेयर करने के लिए एक लिंक कॉपी करके पेस्ट करना होता है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी होती है, तो इतनी मेहनत तो आप कर ही सकते हैं दोस्तों। और दूसरी चीज़, लाइक का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों, क्योंकि लाइक का बटन दबाने से भी मुझे बहुत सारा प्यार मिलता है, मुझे मोटिवेशन मिल जाता है। तो एक लाइक का बटन जाते जाते ज़रूर दबा कर जाइएगा। और साथ में अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, किसका इंतज़ार कर रहे हैं, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबा दीजिए। तो उम्मीद है कि आप सब मुझसे इंस्टाग्राम पे ज़रूर जुड़ेंगे, मुझसे पर्सनली कनेक्ट करने में आपको खुशी होगी, तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे ज़रूर फॉलो करेंगे। तो जाइए और मुझे इंस्टाग्राम पे जल्दी से फॉलो करिए और मुझे डीएम करिए। तो चलिए आज के इस video में बस इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, बाय।